दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जो चर्चा करने जा रहे हैं, न्यू रजिस्ट्रेशन के लिए जो भी छात्र इंतजार कर रहे हैं उन सब के लिए ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाले हैं। और जो भी छात्र का रेगुलर कमेंट आ रहे थे, जैसे स्टेनोग्राफर रीटाइपिंग का एग्जाम कब से लिया जाएगा, इन सब के बारे में आज हम चर्चा करने जा रहे हैं। और एलआरसी में पिछले साल जिनका ज्वाइनिंग नहीं हुआ था उन सब का ज्वाइनिंग कब तक में हो जाएंगे, और जो बयालीस कैंडिडेट का केवाईसी नहीं हो रहा था उन सब के बारे में कुछ अपडेट आए हैं, तो सारी अपडेट आज इस वीडियो में हम डिक्लेयर करने वाले हैं। और न्यू रजिस्ट्रेशन के लिए जो भी छात्र इंतजार कर रहे हैं उन सब के लिए वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाले हैं, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम दस एम सी क्यू क्वेश्चन भी लाए। जो भी छात्र न्यू रजिस्ट्रेशन के लिए इंतजार कर रहे हो आप लोग उस क्वेश्चन का आंसर जरूर कीजिएगा, क्योंकि बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन सब है। सबसे पहले हम दो चार कमेंट पे चर्चा कर लेते हैं, क्योंकि ये सब कमेंट जो है वीडियो पे लगातार आते हैं, जैसे स्टेनोग्राफर का एग्जाम कब होंगे और रीटाइपिंग कब से होने वाले, इन सब के बारे में हम थोड़ा चर्चा कर लेते हैं। क्योंकि आज हम बेल्ट्रॉन ऑफिस बात किए, गार्ड से कुछ बात हुए रीटाइपिंग के बारे में, तो आपको बता दूं ये रीटाइपिंग के लिए जो भी छात्र इंतजार कर रहे हैं, हमको गार्ड से जो जानकारी मिले वही आप लोग को हम शेयर करेंगे। ऑफिशियल जो आपको चाहिए तो हम चार पाँच दिन के बाद बेल्ट्रॉन ऑफिस जा रहे हैं, एमडी से बात करने के बाद सही जानकारी आपको मिल जाएगा। अभी गार्ड के द्वारा यही बोला जा रहा है, जो भी छात्र रीटाइपिंग के लिए इंतजार कर रहे हैं उन सब का रीटाइपिंग नहीं होने वाले हैं। उसका कहने का मतलब ये है कि रीटाइपिंग होगा, लेकिन अभी पर्सनली में किसी का भी नहीं होगा। जब न्यू रजिस्ट्रेशन होने लगेगा उसके बाद जो भी छात्र टाइपिंग में फेल कर चुके हैं, आप लोग का रजिस्ट्रेशन पहले से रहेगा। अगर आप लोग सीबीटी में फेल किया है तो दोबारा से आप लोग सीबीटी दे सकते हैं। अगर आप लोग टाइपिंग में फेल किया है तो आप लोग दोबारा से टाइपिंग दे सकते हैं। अगर दो में से कोई एक क्वालिफाई कर चुके हैं, जैसे सीबीटी आप पास कर चुके हैं और टाइपिंग फेल कर चुके हैं, तो आपको सिर्फ वहाँ पे टाइपिंग ही देना पड़ेगा। लेकिन अभी पर्सनली में टाइपिंग किसी का भी नहीं लेने वाला है। तो ये हमको भी पहले से जानकारी था, लेकिन गार्ड के द्वारा भी यही जानकारी मिलेगा। अगर आप लोग इस पर भी श्योर नहीं है तो हम एमडी से बात करके नेक्स्ट वीडियो में आप लोग को बता देंगे। अगर आप लोग को कुछ जानकारी हो तो इससे रिलेटेड आप लोग कमेंट भी कर सकते हैं। उसके बाद सेकेंड कमेंट है, बयालीस स्टूडेंट का केवाईसी कब से होंगे। दो हज़ार इक्कीस के जो भी छात्र बच गए हैं बयालीस कैंडिडेट केवाईसी के लिए, तो आपको बता दूं इन सब का केवाईसी होना स्टार्ट हो चुका है। आप लोग जो भी ईमेल दिए थे, आपको ईमेल पे एक मेल आए होंगे your KYC approve. इसका मतलब ये हुआ कि आपका केवाईसी सक्सेसफुल हो चुका है, आपको सिर्फ ज्वाइनिंग मिलना बाकी रह गया है। तो जो भी बयालीस कैंडिडेट है आप लोग ईमेल चेक कर लीजिएगा, आपको मैसेज भी आए होंगे मोबाइल पे your KYC success. अगर आप लोग को केवाईसी का मैसेज आ चुके हैं तो आप लोग कमेंट कीजिएगा, आगे प्रोसेस क्या है वो हम लोग कमेंट में बता देंगे। उसके बाद थर्ड नंबर का कमेंट है, आपको बता दूं ये कमेंट बहुत ही महत्वपूर्ण कमेंट है, क्योंकि जो भी छात्र बिहार बेल्ट्रॉन क्वालिफाई किए है वो बहुत ही मेहनत से क्वालिफाई किया है। पिछले साल आपको बता दूं एलआरसी डिपार्टमेंट में पाँच सौ चौंतीस अंचल में एक एक डाटा एंट्री ऑपरेटर का बहाली किए थे। उसमें पिछले साल एक सौ बारह कैंडिडेट ऐसे थे जो ज्वाइनिंग नहीं किए थे, मतलब वो किसी दूसरे डिपार्टमेंट का इंतजार कर रहे थे, मतलब हम रिजेक्ट कर देते हैं ज्वाइनिंग लेटर और हमको दोबारा से कोई अच्छा डिपार्टमेंट मिल जाएंगे या कोई और वजह हो सकता है, लेकिन एक सौ बारह कैंडिडेट ज्वाइनिंग नहीं किए थे। इन सब स्टूडेंट का रेगुलर कमेंट आ रहे थे कि हम लोग का ज्वाइनिंग कब होंगे। तो आपको बता दूं आप लोग जब रिजेक्ट किए होंगे ऑफर लेटर तो आपको दोबारा से पैनल में नाम जुड़वाने के लिए बिहार बेल्ट्रॉन के ऑफिस में आपको एक आवेदन देना पड़ता है, तभी आप लोग को पुनः पैनल में लिया जाएगा। बहुत सारे स्टूडेंट जिसको मालूम था वो आवेदन भी दिए थे। तो इसमें से अभी साठ पैंसठ स्टूडेंट ऐसे हैं जिसको दोबारा से पैनल में ले लिया गया है। जो भी 112 स्टूडेंट बच गए हैं ज्वाइनिंग के लिए, आप लोग दोबारा से पैनल में नाम जुड़वाने के लिए आप लोग एक बार बिहार बेल्ट्रॉन ऑफिस जाकर मिलिए। आप लोग स्टूडेंट से संपर्क कर लीजिए। अगर आप लोग को संपर्क नहीं हो रहा है तो कमेंट बॉक्स में संपर्क कर लीजिए। सभी स्टूडेंट एकजुट होकर कम से कम 10 आदमी मिल के जाइए बेल्ट्रॉन ऑफिस और वहाँ पर अपने बात को रखिए, क्योंकि आपको अपना काम खुद करना पड़ेगा, कोई दूसरा करने नहीं आएगा। तो जो भी 112 कैंडिडेट है आप लोग बेल्ट्रॉन ऑफिस से जाके मिलिए, आपको अभी भी मौका है, पैनल में दोबारा से लिया जाएगा। उसके बाद लास्ट कमेंट है, स्टेनोग्राफर का एग्जाम कब होंगे। इससे रिलेटेड अभी कोई भी जानकारी नहीं मिला है। हम लोग बेल्ट्रॉन ऑफिस जाने वाले हैं, उसके बाद इससे रिलेटेड कोई जानकारी आती है तो सबसे पहले आपको इस चैनल पे दिया जाएगा। और न्यू रजिस्ट्रेशन के लिए जो भी छात्र इंतजार कर रहे हैं, आप लोग को बता दूं हम लोग इस बीच में फिर से बिहार बेल्ट्रॉन ऑफिस जा रहे हैं। उसके बाद कोई भी अपडेट आती है तो सबसे पहले आपको इस चैनल पर दिया जाएगा। वैसे आप लोग को बता दूं ये वैकेंसी आप लोग को अक्टूबर तक में देखने को मिल सकता है। और LRC में अभी कितने स्टूडेंट का ज्वाइनिंग हो चुका है और कितने जिले से अध्यक्षना जाना बाकी है, ये मैं नेक्स्ट वीडियो में आप लोग के साथ शेयर करेंगे। और चलिए आज इस वीडियो में हम 10 एमसीक्यू क्वेश्चन लाए। जो भी छात्र न्यू रजिस्ट्रेशन के लिए इंतजार कर रहे हैं, आप लोग इस 10 महत्वपूर्ण क्वेश्चन का आंसर जरूर दीजिएगा। और बहुत ही लॉजिक टाइप का क्वेश्चन है, तो इसमें आप लोग कितना स्कोर बना पाते हैं आप लोग कमेंट जरूर कीजिएगा। सबसे पहला क्वेश्चन है और ये एम एस वर्ड का क्वेश्चन है। सबसे पहला क्वेश्चन है कि आपको एम एस वर्ड में वाटर मार्क ऑप्शन किस टैब में होता है? होम टैब, इंसर्ट, उसके बाद पेज लेआउट, उसके बाद रिव्यू। आप जो एम एस वर्ड में DOCUMENT क्रिएट किया है उसके पीछे आपको वाटर मार्क लगाना है, तो आपको सबसे पहले पेज लेआउट में जाना पड़ेगा और नीचे में वहाँ पे देखेंगे वाटर मार्क का ऑप्शन रहता है, तो इसका आंसर सही हो जाएंगे सी नंबर आंसर। सेकेंड में आपको बताना है कि व्यू मेन्यू में स्प्लिट ऑप्शन का क्या कार्य है। एम एस वर्ड में सबसे ऊपर में आपको 5 टैब मिलेगा। सबसे पहला होम, इंसर्ट और उसके बाद पेज लेआउट और उसके बाद रिव्यू और व्यू। तो व्यू में आपको सबसे पहले मैक्रो का ऑप्शन रहता है, उसके बाद नीचे में आप देखेंगे स्प्लिट का ऑप्शन रहता है। तो स्प्लिट का कार्य यही है कि एक विंडो को दो भागों में बांट देना। जब आप एम एस वर्ड में कोई भी DOCUMENT क्रिएट किए और आप वहाँ पे मैक्सिमाइज करेंगे तो वो छोटा हो जाएंगे, लेकिन आप वही स्प्लिट कर देंगे, वही पेज आपको दो भागों में बट जाएंगे। स्प्लिट का वही कार्य है, दो भागों में बांटना, एक विंडो को दो भागों में बांटना। इसका सही आंसर डी हो जाएंगे, एक विंडो को दो भागों में बांटना। तीन नंबर का क्वेश्चन है कि एक बार टेब दबाने पर कर्सर आगे आता है, मतलब आप एक बार टेब दबाते हैं तो कितना इंच कर्सर आपको आगे जाते हैं, 0.3, 0.5, 0.8, उसके बाद 1.0। तो इसका सही आंसर आपको बी हो जाएंगे 0.5। उसके बाद चार नंबर का क्वेश्चन है कि एम एस वर्ड DOCUMENT में टेक्स्ट का रंग बदलने के लिए निम्न में से किसका उपयोग करते हैं। आप जब भी एम एस वर्ड में टाइप करते हैं तो बाय डिफ़ॉल्ट ब्लैक में रहता है, उसको चेंज करेंगे तो आपको सबसे पहले यहाँ पर ऑप्शन देख लीजिए, टेक्स्ट हाईलाइट रंग, उसके बाद फॉन्ट रंग, उसके बाद शेडिंग, उसके बाद स्टाइल। तो आपका आंसर बी हो जाएंगे फॉन्ट रंग बाय डिफ़ॉल्ट आपको ब्लैक रहेंगे, आप जब तक वहाँ पे चेंज नहीं करते हैं। तो चेंज करने के लिए आपको फॉन्ट का जो रंग होता है वहाँ से आप चेंज करके जो कलर लेना चाहते हो वो कलर लेकर आप वहाँ पे टाइप कर सकते हैं। उसके बाद बताना है कि एम एस वर्ड 2007 DOCUMENT को अधिकतम डैश डैश तक जूम किया जा सकता है, मतलब आप पेज को कितना तक जूम कर सकते हैं। ऑप्शन आपका पहला है डेढ़ सौ, उसके बाद एक सौ, उसके बाद चार सौ, उसके बाद पाँच सौ। इसका सही आंसर डी हो जाएंगे। उसके बाद छः नंबर का क्वेश्चन है कि एम एस वर्ड में निम्नलिखित में से कौन सा मेन्यू बार एक विकल्प नहीं है। एम एस वर्ड में पांच प्रकार के मेन्यू होता है। सबसे पहला तो होम होता है, उसके बाद इंसर्ट, उसके बाद पेज लेआउट, उसके बाद रिव्यू और व्यू। तो इसमें ऑप्शन सब देख लीजिए। इंटरनेट है तो इंटरनेट सबसे पहला क्वेश्चन जो है इंटरनेट गलत है, तो इसका सही आंसर ए हो जाएंगे इंटरनेट। बाकी जो यहाँ पे इंसर्ट, होम पेज और लेआउट है तो ये सब तीनों हो जाएंगे और इसका जो है इंटरनेट नहीं होगा। तो सबसे पहला इसका आंसर ए हो जाएंगे। उसके बाद आपको बताना है कि एम एस वर्ड में कितने व्यू होते हैं। व्यू का मतलब वही जो आप ऊपर में देख रहे हैं जितना भी टेब उसी को हम व्यू बोलते हैं। तो आपको बताना है कि एम एस वर्ड में कितने व्यू होते हैं, तीन, चार और पाँच, उसके बाद सात। तो इसका सही आंसर सी हो जाएंगे। उसके बाद आपको बताना है कि एम एस वर्ड में एक नया पैराग्राफ शुरू करने के लिए कौन सा कुंजी दबानी चाहिए। डाउन कर्सर की, उसके बाद इंटर की, उसके बाद शिफ्ट इंटर, उसके बाद कंट्रोल इंटर। आप जब भी एम एस वर्ड में लाइन बाय लाइन टाइप कर रहे हैं तो नीचे लाइन में जाने के लिए आप एक बार इंटर दबा देंगे तो आप एक पैराग्राफ ले सकते हैं। जितना इंटर दबाएंगे उतना आप पैराग्राफ नीचे की तरह ले सकते हैं। तो इसका सही आंसर बी हो जाएंगे। उसके बाद आपको बताना है कि निम्न में से कौन इनपुट इकाई है। इनपुट इकाई का मतलब समझ लीजिए, कंप्यूटर का हम जो भी चीज़ देते हैं वो इनपुट डिवाइस हो गया और कंप्यूटर कार्य करके जो भी हमें देता है वो आउटपुट डिवाइस हो गया है। सबसे पहला ऑप्शन है कि माउस, कीबोर्ड और स्कैनर, इसमें से सभी। तो इसका सही आंसर डी हो जाएंगे, माउस, कीबोर्ड और स्कैनर। कीबोर्ड से हम कोई भी चीज़ टाइप करके कंप्यूटर में डाल सकते हैं। उसके बाद स्कैनर से भी हम कोई टेक्स्ट को स्कैन करके कंप्यूटर में डाल सकते हैं। तो ये तीनों का कार्य हो गया इनपुट डिवाइस। उसके बाद लास्ट क्वेश्चन है कि एक किलो बाइट के बी कितने बाइट के बराबर होते हैं। सबसे पहला ऑप्शन है कि हज़ार चौबीस बाइट, उसके बाद हज़ार चौबीस मेगा बाइट, उसके बाद हज़ार चौबीस गीगा बाइट और इनमें से कोई नहीं। तो एक किलो बाइट बराबर होता है कि हज़ार चौबीस बाइट। तो इसका सही आंसर ये हो जाएंगे। तो आप लोग इसमें कितना स्कोर बना पाए आप लोग कमेंट जरूर कीजिएगा। और इससे और हार्ड क्वेश्चन चाहिए या इससे और इजी क्वेश्चन चाहिए आप लोग वो भी कमेंट कीजिएगा।